सो गाइस, अगर आप लोग Oppo Reno 8 and Oppo Reno 8 Pro use कर रहे और यह डिवाइस में अगर आप लोगों को लॉक स्क्रीन पासवर्ड को चेंज करना हो तो कैसे करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। First of all settings open करें, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना होगा, लॉक स्क्रीन पासवर्ड पे क्लिक करें, इंटरलॉक स्क्रीन पासवर्ड, हमें अपना लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाल लेना होगा। यहाँ पे आप लोगों को तीन ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि अभी हम न्यूमेरिक को यूज़ कर रहे हैं, आप लोग अल्फ़ा न्यूमेरिक को यूज़ कर सकते, पैटर्न को यूज़ कर सकते। तो अगर जैसे कि हमें अल्फ़ा न्यूमेरिक रखना है, सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे, अपना पुराना वाला पासवर्ड डालेंगे, देन अब यहाँ पे हम अपना नया पासवर्ड सेटअप कर सकते हैं, पैटर्न हो या फिर जो भी हो, आप लोग इस तरीके से चेंजेस कर सकते हैं। सो, अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें कमेंट या फिर इंस्टाग्राम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.